Hello friends, once again welcome back in my YouTube channel. दोस्तों मैं हूं Akash Pandey और आप देख रहे हैं Unique Civil make yourself unique. कैसे हो आप लोग? दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर हमारे पास कोई लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर है, पैंतीस से चालीस साल पुराना कंस्ट्रक्शन है लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर पे, उसके ऊपर कंस्ट्रक्शन कैसे करें, इसके बारे में आज के वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं किस तरह से कंस्ट्रक्शन किया जा सकता है।
गाइस, अगर अभी तक आप लोगों ने Unique Civil ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो सबसे पहले Unique Civil ऐप डाउनलोड करो, क्योंकि इसके अंदर ढेर सारे स्टडी मटेरियल्स आपको मिल जाएंगे और साथ ही साथ बहुत ढेर सारे प्रैक्टिस प्रोजेक्ट मिल जाएंगे जिनको आप autocad, staad.pro में प्रैक्टिस कर सकते हो। इसमें फ्री और पेड दोनों कंटेंट है, जो आपको पसंद आए वो आप उसको लेके यूज कर सकते हैं। सो पहले आप लोग ऐप डाउनलोड करिए। चलिए thank you, अब वीडियो स्टार्ट करते हैं।
गाइस मुझे मॉर्निंग में मेरे एक स्टूडेंट ने कॉल किया, कॉल करके बताया कि सर मुझे एक प्रोजेक्ट मिला हुआ है। आप में से भी बहुत से लोगों को ऐसे प्रोजेक्ट मिलने वाले हैं। कौन से? पुराने जो कंस्ट्रक्शन है, मतलब पैंतीस साल चालीस साल पुराने जो कंस्ट्रक्शन है उनको रिनोवेट कराना है। उनको एक फ्लोर ग्राउंड का काम पहले ज्यादा होता था, हॉरिजॉन्टल डेवलपमेंट, उसके ऊपर एक फ्लोर बनाना है। तो इस तरह के कॉल्स आपको ही बहुत से आने वाले हैं। और उसको आया था तो उसने बोला सर हम इसमें कॉलम कैसे लगाएंगे, बीम कैसे लगाएंगे। ठीक है, जनरली सभी सोचते हैं कि क्योंकि अभी हम सब क्या देखते हैं फ्रेम स्ट्रक्चर, तो हमारे माइंड में कॉलेज से अभी तक में सिर्फ फ्रेम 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 रहता है, बट वहां तो कॉलम और बीम लगा ही नहीं सकते हो। क्यों? क्योंकि वो लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर है। तो वहां कंस्ट्रक्शन कैसे कर सकते हो, चलिए समझते हैं। तो गाइस सबसे पहले आप याद रखो पैंतीस से चालीस साल पुराना कंस्ट्रक्शन में मैक्सिमम जो वॉल होती थी वो चौदह इंचेस की थिकनेस वाली होती थी, चौदह इंच की थिकनेस तीन ब्रिक्स की होती थी। अब ऐसे कंस्ट्रक्शन में अच्छा रहता है कि अगर आप ऊपर के फ्लोर पे जा रहे हो तो लोड को कम कर दो और लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर में ही रहो, लोड को कम कर दो, लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर में ही रहो। मतलब मतलब कि जो आपकी चौदह इंचेस की वॉल थी, ऊपर के फ्लोर पे आप नौ इंचेस की वॉल ले लो, बेस्ट रहता है। अगर मान लो नीचे अगर आपको मिल जाता है नाइन इंचेस का, तो ऊपर चार पॉइंट पाँच इंचेस का ले लो, बेस्ट रहता है। चलिए इस तरीके से क्या कर सकते हो आप, लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर में नीचे से ऊपर जा सकते हो लोड को कम करते हुए। अब आप सोचते होंगे कि सर अगर हम ऊपर जाएंगे तो ऊपर हम स्लैब किस तरीके से डालेंगे, स्लैब किस तरीके से डालेंगे, मतलब क्या केवल चार पॉइंट पाँच इंचेस या केवल नौ इंचेस की जो हमारी ब्रिक वॉल है इसी के ऊपर स्लैब डालते हैं? नहीं, आप बीच बीच में ब्रिक के कॉलम्स प्रोवाइड कर सकते हैं। ब्रिक के कॉलम बहुत कम लोगों ने देखे होंगे। ब्रिक चारों तरफ से फिल करके बीच में steel प्रोवाइड कर दी जाती है, उसको ब्रिक के कॉलम्स बोलते हैं। उसके थ्रू और वॉल्स तो आपके ऑलरेडी रहेगी रहेगी, और प्लस अगर नाइन इंचेस का है तो प्लिन और लिंटेल भी डालते हैं। क्या डालते हैं? लिंटेल डाल देते हैं। तो लिंटेल के थ्रू स्ट्रेंथ मिल जाता है, प्लस जो ब्रिक के कॉलम्स है उससे स्ट्रेंथ मिल जाता है, प्लस कुछ स्ट्रेंथ आपको ब्रिक से मिल जाता है। तो वहां पर इजिली आप स्लैब ड्रॉ कर सकते हो। अब आप में से कई लोग सोच रहे होंगे सर फिर भी सर अगर rcc का स्लैब बहुत हैवी हो जाएगा, लोड ना ट्रांसफर हो पाया तो तब आपके पास दूसरा ऑप्शन होता है आरबीसी। क्या होता है भाई? आरबीसी। तो ये बोलोगे सर ये आरबीसी क्या होता है? ये ब्रिक का स्लैब होता है, ठीक है। ब्रिक के स्लैब वहां बनाना चाहिए जहां पर लोड कम आने वाला है, ठीक है, लोड कम आने वाला है, बस सस्टेन करना है, मतलब बिल्डिंग को चलाना है और लोड कम आने वाला है। ऐसे जगहों पे ब्रिक को फिल कर दिया जाता है, ब्रिक के बीच बीच में steel की मेसिंग कर दी जाती है। नॉर्मल steel लगता है, ज्यादा इसमें steel भी नहीं लगता। उसकी मेसिंग करने से फायदा क्या होता है कि लोड हल्का रहता है और इजिली वो लाइक सस्टेन कर सकता है उस ब्रिक के अकॉर्डिंग, उस जो वॉल की थिकनेस के उसके अकॉर्डिंग। इसके कुछ एडवांटेज और डिसएडवांटेज भी बता देता हूँ आरबीसी के। कई लोग को आरबीसी एक नया टर्म लग रहा होगा, नया टॉपिक लग रहा होगा, बिल्कुल। तो आरबीसी में एक अच्छी चीज ये है कि अगर ये कहीं से भी लीकेज होता है तो आप सिर्फ और सिर्फ उस जगह पे मटेरियल लगा दीजिए, अपने आप इसका लीकेज क्लोज हो जाता है। दूसरा एडवांटेज है इसका लोड कम रहता है कंपेयर टू rcc. rcc के कंपेयर में आरबीसी का लोड कम रहता है, ठीक है। अब एडवांटेज है तो डिसएडवांटेज भी तो होगा। डिसएडवांटेज ये है कि इसके अंदर स्ट्रेंथ कम होती है, तो कभी आप जब इस रूफ पे चलोगे तो ऐसे झन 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 करके आवाज आती है, वाइब्रेट ज्यादा होता है ये, ठीक है, आवाज ज्यादा आती है क्योंकि steel कम रहता है इसमें, तो झन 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 करके आवाज आएगी, आपको लगेगा कि थोड़ा वीक है, बट वीक नहीं होता है, सफिशियंट होता है। अगर आप रूफ के लेवल पे काम कर रहे हो तो, मतलब जो नेक्स्ट फ्लोर आपका है वो रूफ है अगर, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि रूफ के ऊपर ज्यादा लाइव लोड तो होता नहीं है। अब आप छत पे हो या अपने कमरे में हो, आप बोलोगे सर अपने कमरे में, बिल्कुल छत पे कोई नहीं होगा, एक दो लोग होंगे अगर होंगे तो, राइट। तो इस तरीके से आप आरबीसी यूज कर सकते हो, वहां पर एक दूसरा चीज रहता है, और आप आराम से लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर के ऊपर लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर ही बना सकते हो। Not required to provide column, beam, load bearing के ऊपर फ्रेम मत करो, कोई मतलब नहीं है। चलिए अब उसका तीसरा क्वेश्चन था कि सर ये तो चलिए बहुत अच्छा आपने बता दिया, लेकिन अगर बीच में मुझे कुछ प्लानिंग चेंज करना हुआ तो, मतलब नीचे का जो रूम्स हैं, अब ये रूम है, इस रूम में मुझे बाथरूम कट करना है तो, या इस रूम में मुझे किचन का एरिया कट करना है तो, तो आप एक हिडन बीम प्रोवाइड कर सकते हो जहां पर आपको वॉल प्रोवाइड करनी है। क्या प्रोवाइड कर सकते हो? Hidden beam. एक वॉल से दूसरे वॉल के बीच में एक हिडन बीम वॉल के ऊपर ही सस्टेन कर दो, आराम से हो जाती है। मैं प्रैक्टिकली करके बैठा हूं इसलिए बोल रहा हूं, आराम से सस्टेन करेगी किसी भी ब्रिक के ऊपर, मतलब ब्रिक की वॉल के ऊपर आप एक हिडन बीम डाल दो, टाई बीम उसको बोल सकते हो, और टाई बीम तो फिलहाल अलग होता है बट कनेक्ट कर रहा है इसलिए टाई बीम भी टर्म यूज कर सकते हो। तो उसके ऊपर आप जो भी ब्रिक यूज करो, ब्रिक फोर पॉइंट फाइव इंचेस से ज्यादा की मत यूज करो। ऑफकोर्स वो क्या हो रहा है कि एक सेकेंडरी बीम उसको कह सकते हो, हिडन बीम हो सकते हो। तो ऐसे बीम्स में आपको अच्छा नहीं होगा कि आप नाइन इंचेस की वॉल लगाओ, but four point five inches की वॉल से पार्टीशन करके आराम से प्लानिंग में चेंजिंग्स ला सकते हो। कोशिश करो कि ज्यादा बीम्स ऐसे ना प्रोवाइड हो, कम से कम बीम में हमारा काम हो जाए तो ज्यादा बेटर है। इस तरह से हम इजिली लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर के ऊपर कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं, करके अपने क्लाइंट को सबमिट कर देते हैं। अब मैंने ऐसा क्यों बोला कि ऐसे ढेर सारे प्रोजेक्ट आपको आने वाले हैं, क्योंकि आप धीरे धीरे लोग एक दूसरे का घर देखते हैं, एक दूसरे की बिल्डिंग्स देखते हैं, तो उनको लगता है यार मेरा घर बहुत पुराना हो गया है, अब इसमें मुझे कुछ या तो रिनोवेट करा लूं अगर मुझे बीस पच्चीस साल के लिए चलाना है तो, या फिर इसको डिस्ट्रॉय करके दूसरा बना लूँ। तो रिनोवेट वाले बहुत से केसेस अब आपको आएंगे, क्योंकि एक तरीके से देखा जाए तो जो ब्रिक थे, ब्रिक के जो हाउसेस थे वो पैंतालीस से चालीस साल के टाइम पे ही स्टार्ट हुए थे बनना ज़्यादा से ज़्यादा, और अब उनकी लाइफ पीरियड थोड़ी थोड़ी फिनिश होने के कंडीशन पे आ रही है, या फिर लोगों की रिक्वायरमेंट भी बढ़ रही है कई जगहों पे पॉपुलेशन की वजह पे। अब आप हम दो हमारे दो से विकास होगा ना, मोदी जी बोले थे ना अच्छे दिन आएंगे, वही दिन तो है वो, ठीक है। तो इस तरीके से कहीं पे भी लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर आएगा तो उस लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर पे आप आराम से कंस्ट्रक्शन करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, बट उस पर लोड बेयरिंग ही करिए। बस याद रखिए कि नीचे से ऊपर लोड कैसे कम किया जा सकता है। नीचे चौदह है तो ऊपर नौ रखो, नीचे नौ है तो ऊपर चार पॉइंट पाँच रखो। इस तरह का अगर आप करते हो तो बहुत अच्छे से आप कंस्ट्रक्शन कर सकते हो। होप आपको मेरे वीडियो से काफी कुछ क्लियर हुआ होगा। अगर क्लियर हुआ है तो इसको दोस्तों के साथ भी शेयर करना। चलते हैं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। हाँ, लास्ट टाइम आपको बताना भूल गया कि जल्दी से आप अगर Unique Civil ऐप आपने डाउनलोड नहीं किया है तो कर लीजिए। मैं उसके अंदर बहुत ढेर सारे फ्री मटेरियल, कुछ पेड मटेरियल सब कुछ प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप भी उनके बेनिफिट्स ले सकते हैं। चलिए, जय हिंद, जय भारत।